नमस्कार सभी का स्वागत है आपका Vishwa Samvad Kendra की इस परिचर्चा में। आज 21 मई यानी कि आतंकवादी विरोधी दिवस है। आज के दिन क्या विशेष रहता है और वर्तमान में जो घटनाएं घट रही हैं उन पर हम विस्तृत चर्चा करेंगे। इस चर्चा में हमारे साथ मौजूद हैं दीपक जी। दीपक जी, 21 मई को आप कैसे देखते हैं?
21 मई आज हम सभी मिलकर आतंकवाद विरोधी दिवस मनाते हैं और इस दिवस को मनाने का उद्देश्य है लोगों में आतंकी संगठनों, समूहों, आतंकी गतिविधियों के विषय में चेतना पैदा करना, उनमें जागरूकता लाना। हमको पता होना चाहिए भारत लंबे समय से दुनिया में सबसे सर्वाधिक भयानक रूप से आतंकवाद से पीड़ित रहा है और संघर्षरत रहा है।
वर्तमान में अगर हम देश की बात ना करें, अगर Madhya pradesh की ही बात करें तो Madhya pradesh में अभी एक दल पकड़ाया, आतंकवादी संगठन के कुछ सदस्य पकड़ाए हैं, उनके बारे में आपकी रिसर्च क्या कहती है और बाकी अब से जो आपने एक रिसर्च की है उसमें आतंक को लेकर क्या चीज़ें आपके सामने निकल के आई हैं, थोड़ा सा इसके बारे में प्रकाश डालिएगा।
तो अभी हाल ही में 9 मई को जो राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी NIA ने छापेमार कार्रवाई की है Madhya pradesh के भोपाल, छिंदवाड़ा सहित तेलंगाना में। इसमें कई जानकारियाँ नई निकल कर आई हैं, जैसे कि हिज़्ब उत तहरीर, अभी तक ये नाम लगभग गुमनाम सा था, लेकिन ये संगठन पिछले कई साल से हमारे यहाँ कार्य कर रहा है। गुप्त रूप से यह 50 से अधिक देशों में कार्य कर रहा है और एक दर्जन से अधिक देशों में प्रतिबंधित है। यह संगठन दुनिया के कई संगठनों से अन्य संगठन जो आतंकी संगठन है उससे ज़्यादा गंभीर माना जाता है, क्योंकि यह संगठन प्रोफेशनल्स, इंटेलेक्चुअल्स जो वर्ग है उसको टारगेट करता है और उसको अपनी आतंकी गतिविधियों में शामिल करता है। अब ऐसे लोग जब आतंकी गतिविधियों में शामिल रहते हैं तो कभी किसी को कोई संदेह, कोई शक नहीं होता कि इस तरह की घटनाएं भी होती हैं। जैसे भोपाल में सामने आया, कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, कोई सामाजिक कार्यकर्ता है, कोई जिम ट्रेनर है, और ये लोग आम लोगों के बीच में रहकर आतंकी गतिविधियों में शामिल हैं। लेकिन हमको कृतज्ञ होना चाहिए हमारी सुरक्षा एजेंसियों का, उनकी चौकस नज़रों का, कि इतने गुप्त रूप से यह लोग काम कर रहे थे, लेकिन उसके बावजूद हमारे एजेंसियों ने इनको पकड़ लिया।
हाँ, अभी मैं भी उस विषय को पढ़ रहा था तो लगभग 10 महीने से तो एक मॉनिटरिंग उनकी चली रही थी बिल्कुल एक्टिवली, और उससे पहले भी अपनी जांच एजेंसियां IB इंटेलिजेंस ब्यूरो वो काम कर रही थी इसको लेकर।
बिल्कुल बिल्कुल
अच्छा, ये तो अभी विषय हमारे सामने आया है, इससे पहले भी तो कई ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जिसमें Madhya pradesh में आतंकी संगठनों की गतिविधियां देखी गई हैं और वो सामने भी निकल के आई हैं, तो उनके बारे में आपकी जो रिसर्च है वो क्या कहती है?
बिल्कुल।
वैसे तो Madhya pradesh में आतंकी गतिविधियां काफ़ी लंबे समय से रही हैं, लेकिन समय समय पर जैसे ही उन पर कड़ी कार्रवाइयाँ होती हैं, आतंकी भूमिगत हो जाते हैं, छिप जाते हैं, प्रदेश बदल लेते हैं, नक्सलियों की तरह बिल्कुल। लेकिन पिछले 1-1.5 साल से Madhya pradesh में सुरक्षा एजेंसियों ने जो भारी मात्रा में कार्रवाई की है, उसमें कई चौंकाने वाले खुलासे सामने आते हैं। यदि हमको याद हो तो 13 मार्च 2022 को सबसे पहली एक बड़ी गतिविधि होती है सुरक्षा एजेंसियों की, भोपाल के ऐशबाग थाना क्षेत्र में 4 आतंकी पकड़े जाते हैं जो कि पिछले 5 साल से Madhya pradesh में गुपचुप रह के अपना कार्य कर रहे थे। ये सभी बांग्लादेशी थे, यह Madhya pradesh के नहीं थे, ये भारत के नहीं थे, हमारे देश के नहीं थे, और यह पिछले 5 साल से Madhya pradesh में रहकर आतंकी गतिविधियों को अंजाम दे रहे थे।
अच्छा,
इसके साथ ही इनके 2 और साथी जैसा ही पता चलता है ये गिरफ्त में आ गए हैं, भूमिगत हो जाते हैं। उसके बाद अगस्त में जाकर बाकी 2 साथी भोपाल के ईंटखेड़ी क्षेत्र से पकड़े जाते हैं। उसके बाद से लगातार Madhya pradesh में ऐसी कार्रवाइयाँ चल रही हैं। हम मालवा की साइड जाते हैं तो खरगोन में, धार में, खंडवा में, रतलाम में PFI पर कार्रवाई होती है, अल-सुफा पर कार्रवाई होती है और ऐसी कार्रवाइयाँ लगातार जारी हैं। एक मीडिया रिपोर्ट कहती है 2015 के बाद से Madhya pradesh में अब तक लगभग 229 सामाजिक सांप्रदायिक झड़पें होती हैं, 229, और इनमें बड़ी मात्रा में PFI का हाथ सामने आता है निकलकर।
229। PFI के बारे में एक जो जानकारी मेरी समझ में है कि उसे अभी अपन ने बैन कर दिया है, देश ने इसको बैन करके रखा है, तो भी इसकी गतिविधियां लगातार चल रही हैं।
PFI कई मोर्चों पर एक साथ काम कर रहा था, उसके सामाजिक मोर्चे भी थे और राजनीतिक दल भी उसने बनाकर रखे थे और इस तरह वह कार्य कर रहा था। उस समय की मीडिया रिपोर्टें कहती हैं कि प्रतिबंध के बाद भी लगभग 2000 PFI कार्यकर्ता Madhya pradesh में उपस्थित हैं, मौजूद हैं, मतलब समाज में हम लोगों के बीच में। वो किस रूप में हैं, किस वर्ग से हैं, क्या कार्य करते हैं, क्या उनका प्रोफेशन है, ये हमको कुछ नहीं पता है। इसके साथ ही अल-सुफा के आतंकी पकड़ाते हैं और वे आतंकी भारी मात्रा में RDX के साथ पकड़े जाते हैं। तो ऐसी लगातार Madhya pradesh में कार्रवाइयाँ चल रही हैं और अब कुछ नई चीज़ें मतलब सामने आ रही हैं कि पहले कुछ प्रॉपर एक शहर होते थे जहाँ से आतंकी पकड़े जाते थे, लेकिन अब ऐसे ऐसे कस्बों से आतंकी पकड़े जा रहे हैं जो हमारी समझ से परे हैं। मतलब भोपाल से थोड़े दूर जाए थे हम तो बेरसिया से अभी प्रोफेसर सलीम गिरफ्त में आता है। उसके बाद विदिशा से सुदूर हैदरगढ़ से एक आतंकी गिरफ्त में आता है। रायसेन के एक वनवासी क्षेत्र सिलवानी, वहाँ से एक आतंकवादी गिरफ्त में आता है। छोटे छोटे शहर के छोटे बच्चे आतंकी गतिविधियों में इन्वॉल्व हो रहे हैं और हम सबको इस सब चीज़ के लिए चौकन्ना रहना है।
अच्छा, ये सब चीज़ें आपने बताया कि अब छोटे छोटे शहरों से भी आतंकवादी निकल के आ रहे हैं, तो इन सब के पीछे आप क्या कारण देखते हैं?
इन सब के पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं, क्योंकि आज आतंकी बहुत आधुनिक तरीक़ों से युवाओं का ब्रेन वॉश कर रहे हैं, अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं, खींच रहे हैं। नए नए तरह की घटनाओं को तोड़ मरोड़ के पेश करना है, स्वयं को पीड़ित, प्रताड़ित, शोषित दुष्प्रचार करना है। इस तरह के इंसान जब एक मानसिकता में पहुंचता है तो वो काफ़ी तेज़ी से उनके साथ जुड़ता है और यह भी घटनाएं सामने आ रही हैं। और अब तो उनका एक नया वर्ग सामने आ रहा है, लगभग पढ़े लिखे उच्च शिक्षित लोगों को भी वह अपनी आतंकी गतिविधियों में शामिल कर रहे हैं।
अच्छा, अभी हमने जैसे देखा जो सौरभ सलीम बना था, वो भी बढ़िया एक प्रोफेसर था वो तो।
हाँ बिल्कुल, एक प्रोफेसर है, जैसा कि हम कहते हैं स्लीपर सेल जिसको एक नाम दिया गया है। समाज में कई लोग इस तरह के संदिग्ध गतिविधियों में हैं। हम आम लोगों के साथ में रहते हैं, घुलते हैं, मिलते हैं, लेकिन उसके बावजूद वह समाज के उन युवाओं पर बिल्कुल मॉनिटरिंग करते हैं, वॉच करते हैं उनको, जो कि इस तरह के स्वभाव वाले, उग्र स्वभाव के होते हैं। और धीरे धीरे फिर उनका ब्रेन वॉश किया जाता है, उन्हें आतंकी गतिविधियों में शामिल किया जाता है। यहाँ तक कि इतने कट्टर हो जाते हैं कि जैसे कि अब सौरभ राजवैद्य का मामला सामने आता है। सौरभ, जैसा कि हम बताते हैं, इस परिवार से आता है, जैन परिवार से, जहाँ मन वचन कर्म में भी अहिंसा का स्थान होता है। लेकिन एक दिन वह सौरभ इतना घातक हो जाता है कि वह एक आतंकी समूह का सरगना बन जाता है। तो इस स्तर पर यह लोग युवाओं का ब्रेन वॉश कर रहे हैं।
अच्छा, ये तो हो गई हमारी बात आतंक को लेकर, आतंकवादियों को लेकर। अब ये लोग हमारे बीच से ही आ रहे हैं, तो इनकी पहचान करने के लिए हम क्या अपनी तरफ से एक स्टेप ले सकते हैं, इस पे आपने कुछ सोचा क्या?
वैसे तो आम इंसान के समझ में आना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि यह इतने प्रोफेशनल तरीके से कार्य कर रहे हैं कि आम इंसान समझ ही नहीं पाता। जैसे भोपाल में एक जिम ट्रेनर पकड़ में आता है, कई लोग सालों तक उससे जुड़े रहते हैं। भोपाल में ही एक कोचिंग संचालक पकड़ में आता है इस HUT वाले पूरे प्रकरण में। ये सालों तक आम लोगों के बीच में रहते हैं, लेकिन फिर भी कुछ गतिविधियाँ इन लोगों की होती हैं। जैसे कि 2022 में जो मार्च में JMB के आतंकी पकड़े जाते हैं, यह लोग बड़े गुपचुप तरीके से रहते हैं, अपने मोहल्ले में, अपने आस पड़ोस में भी किसी से कोई संपर्क नहीं रखते हैं ये लोग। बस अपने धार्मिक क्रियाकलाप करते हैं, अपना प्रोफेशनल में जो भी कार्य करते हैं, एजुकेशन में हैं, जिम में हैं या मैकेनिक हैं, अपना कार्य कर रहे हैं। और ये लोग सामाजिक रूप से बहुत हद तक कटे होते हैं। यह अपनी जानकारियाँ सार्वजनिक करने से बहुत बचते हैं। जैसे अभी प्रोफेसर कमाल का नाम आ रहा है सामने सलीम के मामले में, उस प्रोफेसर कमाल के बारे में लोगों को अब तक जानकारी नहीं है। मतलब कि उसने स्वयं को इतना छिपा के रखा था समाज से कि उसका एक फ़ोटो तक सामने आना बड़ा मुश्किल हो रहा है।
बिल्कुल, आजकल तो हम इंटरनेट पे भी चीज़ें देखते हैं कि इंटरनेट पे कोई भी कहीं भी हो हमें कहीं ना कहीं तो किसी कोने में मिल जाता है। लेकिन जो कमाल की बात आप कर रहे हैं, जो प्रोफेसर कमाल की बात जो आपने की, उसको जब हमने छानने की कोशिश की तो वहाँ पे कोई उसके बारे में कोई जानकारी ही नहीं थी।
बिल्कुल, मैं कह रहा हूँ आज के समय में यह लोग बड़े लो प्रोफाइल रहते हैं, इन सभी चीज़ों से, आकर्षणों से दूर रहते हैं। वे आपको फेसबुक पर नहीं मिलेंगे, ट्विटर, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम से, हर चीज़ से दूर रहेंगे। वह सिर्फ लोगों में फिजिकल टच में रहेंगे, प्रत्यक्ष लोगों से मिलेंगे और अपनी गतिविधियों को अंजाम देंगे। तो इन लोगों का बस यही होता है, कुछ संदिग्ध गतिविधियाँ होती हैं जिनसे पकड़ सके तो पकड़ा लें। हालांकि इस सब चीज़ों के लिए हम आभारी रहते हैं हमारी सुरक्षा एजेंसियों के, जो इतनी चौकन्नी रहती हैं कि इतना सब होने के बावजूद वह इनको अपने रडार पर ले लेती हैं और समाज को एक बड़े खतरे से बचाए हुए हैं।
ठीक ठीक ठीक। तो अभी जिस विषय को लेकर हम आए थे कि हम 2022 से लेकर 2023 के बीच में Madhya pradesh में कितनी आतंकी गतिविधियां देखने को मिली हैं, उनको बात करना चाह रहे थे हम।
इन पे मैं बात करूं तो Madhya pradesh में पिछले 1.5 साल से बड़ी मात्रा में आतंकी गतिविधियां इस तरह की पकड़ में आई हैं। हालांकि यह कोई भी घटना को अंजाम दे पाएँ उससे पहले यह सुरक्षा एजेंसियाँ इनको दबोच लेती हैं। Madhya pradesh में अगर कई गतिविधियाँ ऐसी हैं जो हमसे छूट जाती हैं बार बार, क्योंकि इतनी सारी एक्टिविटी इन लोगों की चल रही है कि सबको मॉनिटर करना बहुत मुश्किल होता है एक सामान्य नागरिक के तौर पर। लगभग अब Madhya pradesh में लगभग 1.5 दर्जन से ऊपर शहरों में इनकी गतिविधियाँ चल रही हैं गुपचुप। और पिछले कुछ समय में कुछ ऐसे मैं गतिविधियाँ बताता हूँ। सबसे पहले ये ऐशबाग में ये दो बड़ी गतिविधियाँ हो गई हैं पिछले मार्च से लेके आज मई तक। ऐशबाग जो है क्षेत्र वो इस तरह के लोगों का एक अड्डा बना जा रहा है। 13 मार्च 2022 को JMB के 4 आतंकी फजहर अली, मोहम्मद अकील, जहरुद्दीन, फजहर जनुअल आब्दिल, ये चारों गिरफ्तार होते हैं। इसकी जानकारी 13 मार्च को लोगों को मिलती है दोपहर तक। सुरक्षा एजेंसी सुबह 4 बजे या 6 बजे इनको गिरफ्तार कर लेती हैं। उसके बाद 9 अगस्त 2022 को बांग्लादेशी आतंकी हमीदुल्ला और मोहम्मद शहादत हुसैन यह गिरफ्तार होते हैं। 25 अप्रैल 2023 जैसा मैंने नोटिस किया, खंडवा में NIA कार्रवाई होती है। 12 मार्च 2023 में भी सिवनी में होती है। सिवनी से 3 लोग गिरफ्तार किए जाते हैं, अब्दुल अजीज़, शोएब खान, अकरम खान। इनको NIA उठाकर जबलपुर ले जाती है। फिर उसके बाद गिरफ्तारी, पूछताछ, इस तरह की कार्रवाइयाँ चलती हैं। ऐसी लगातार कार्रवाइयाँ Madhya pradesh में चल रही हैं। अब हम चंबल साइड जाएँ तो भिंड और ग्वालियर इनके नए क्षेत्र बने जा रहे हैं। मतलब विदिशा जैसी सामान्य शांतिप्रिय जगह आज इनके रडार पर है, वहाँ भी ये आतंकी गतिविधि को अंजाम दे रहे हैं। तो इस तरह की गतिविधियाँ Madhya pradesh में, पूरे Madhya pradesh में लगातार जारी हैं। और सामान्य नागरिक के तौर पर हम सबको आज आतंक विरोधी दिवस के अवसर पर इन सब चीज़ों पर हमारा ध्यान रहना चाहिए। हमारे मोहल्ले में कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कौन नए लोग बस रहे हैं, उनके क्रियाकलाप क्या हैं, कहीं वह सामाजिक रूप से कटे हुए लोग तो नहीं हैं, क्या वह सिर्फ अपने ऑफिस के लिए, कार्य के लिए ही घर से बाहर निकलते हैं, उसके बाद क्या है। पहले बूढ़े बुज़ुर्ग होते थे हमारे घर मोहल्लों में, वो सब पे नज़र रखते थे, किसी भी बहाने एक दूसरे से जुड़े रहते थे।
बिल्कुल।
तो हम सबको इन सब चीज़ों पर नज़र रखनी चाहिए। बस यही वो तरीके हैं जिनसे हम इनकी पहचान कर सकते हैं, समय रहते हम रोक सकते हैं ये गतिविधियाँ। और इस मामले में हमको सुरक्षा एजेंसियों का, पुलिस प्रशासन का साथ देना चाहिए, समय रहने पर उनको सूचित करना चाहिए।
अब बिल्कुल, जो आम नागरिक हैं सबसे पहले तो उन्हें सुरक्षा एजेंसियों के प्रति कृतज्ञ रहना ही चाहिए। बाकी जो दीपक जी ने एक बहुत अच्छी बात बताई है कि अपनी तरफ से जो छोटी-छोटी कोशिशें हैं वो भी करते रहना चाहिए कि हमारे आसपास कौन आ रहा है उस पर भी मॉनिटरिंग करना, हमारे मोहल्ले में क्या गतिविधियां चल रही हैं उनको ध्यान में रखना, और भी बहुत छोटी-छोटी सी बातें जो हैं उनको ध्यान में रखकर अगर हम चलेंगे तो कहीं ना कहीं आतंक पर लगाम लगाने में देश के लिए सहयोगी हम बनकर आएंगे। तो आशा है आपको आज की चर्चा से आतंक के प्रति सचेत रहने की कोई जानकारी मिली होगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।